हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर, पार्ट ऑफ अनअकैडमी। जैसा कि आपको पता है, डेली ग्यारह बजे आपके लिए खास सेशन आता है जिसकी शुरुआत आज हो रही है, जहां पर मैं आपको टॉपिक जो कवर करने वाला हूं वो HCF LCM करने वाला हूं। यह मात्र एक टॉपिक नहीं है, यह एक अर्थमेटिक का सबसे बड़ा बेस है नंबर्स के तौर पर अगर देखा जाए तो। HCF LCM का क्वेश्चन हर किसी परीक्षा में उतना ही उपयोगी है जैसे कि हर परीक्षा में math उपयोगी है, क्योंकि HCF LCM अपने आप में एक खास टॉपिक है। डियर स्टूडेंट, NTPC, SSC, UPSI या GD की बात करें तो हर लेवल पर यह आपको देखने को मिलेगा और हर प्र, हर प्रश्न पत्र में इसके दो क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। यूं कहूं तो टीसीएस का ये मोस्ट फेवरेट टॉपिक अभी चल रहा है, जो कि नंबर्स के साथ साथ दो तीन क्वेश्चन वो डालता ही डालता है। तो मैं इस चैप्टर को बहुत अच्छे से आपको कराने वाला हूं। आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप शेयर कर दें अधिक से अधिक। यहां जो खेल होगा ना, सिर्फ कंसेप्ट का होगा। आज आपको वो पढ़ाऊंगा जो आपके लिए दिमाग में जो चीजें हैं वो गलत है, मतलब आपके दिमाग में वो चीजें गलत है कि यार हमें ऐसे करना चाहिए, जबकि वास्तविकता मैं आज आपको दिखाने वाला हूं इस सेशन में। तो आपके लिए सबसे खास सेशन ये होने वाला है। तो वीडियो को फटाफट से कर दीजिए share, basic to high level चलेगा। तो सबसे अच्छी बात यह है Day-1 है। अब आप Day-1 में आ जाएंगे कई सारे बच्चे, लेकिन वो Day-2 में पता नहीं क्यों, लेकिन आपको ये कंटिन्यू देखना है। अगर ये चैप्टर निपटाना है ना तो पूरा देखना है ये। तो चलिए, तो यहां तक आपके सामने सारी चीजें क्लियर मैंने कर दी है और उम्मीद करता हूं कि आगे भी ये चीजें सारी आपके दिमाग में क्लियर होती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। मेरा आपको अगर मेरा आप कोई बैच लेना चाहते हैं अनअकैडमी पर तो आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरा फाउंडेशन बैच, जो कि सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए जरूरी है। 5 पीएम पर मेरी क्लास होती है अनअकैडमी पर। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर आप जाएंगे, SSC एग्जाम्स पर आप जाएंगे, गेट सब्सक्रिप्शन पर आप जाएंगे, 12 और 24 महीने का बैच लेकर मेरे साथ मेरे डिटेल कोर्स में आप जुड़ सकते हैं। जैसे ही आप 12 और 24 महीने का कोर्स लेंगे, हैवे रेफरल कोड में आपको साहिल 10 लगाकर अप्लाई कर देना है, डिस्काउंट मिल जाएगा Sahil 10 as a referral code लगाकर। ये तो पेड बैच वाला हो गया। साथ के साथ आप किसी भी कैटेगरी में अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो भी आप साहिल 10 लगा सकते हैं। उसके साथ साथ ये मैं रात को आठ, आठ बजे डेली कैच the math एक सेशन लेता हूं। इस सेशन पे मुझे पूरा भरोसा है कि जो विद्यार्थी इस सेशन को कंटिन्यू बेसिस पे एज ए प्रैक्टिस सेशन ले रहा है उसको कोई नहीं रोक सकता। क्यों? क्योंकि मैंने इसका एक नया वर्जन आपके सामने लॉन्च किया है जो SSC, यूपीएसआई, रेलवेज सभी स्टूडेंट्स के लिए समान तौर पर कारगर साबित होगा। यहां पर मैं हर तरह के क्वेश्चंस आपको करवाऊंगा जो कि मोस्ट एक्सपेक्टेड प्रैक्टिस होने वाली है। आज की आठ रात को आठ बजे, सोलह मार्च आज की तारीख, केवल और केवल सीरियस कैंडिडेट्स के लिए, सीरियस एस्पिरेंट्स के लिए, क्योंकि यहाँ क्वेश्चंस होंगे जो कि पेपर में आने वाले हैं। तो भैया ढंग से पढ़ना है, वीडियो को शेयर और लाइक करते रहना है। लिंक इसका कमेंट बॉक्स में मिल जाता है, नोटिफाई कर लिया करो और डायरेक्टली अनअकैडमी पर पहुंचकर फ्री, फ्री प्लान के लिए साहिल 10 कोड लगाकर आप फ्री क्लास को देख सकते हैं जो कि रात को आठ बजे होती है।
फ्री लाइव क्लास में जाएं, साहिल खंडेलवाल को सर्च कर लें, मेरी प्रोफाइल में जाकर स्पेशल क्लास पर जाकर थोड़ा सा कष्ट उठाएं। एक बार आपकी पकड़ बन गई ना आठ बजे वाली क्लास में, तो फिर आप कभी छोड़ोगे नहीं इसको। क्यों? क्योंकि सीखने और सिखाने वाली क्लास है। साहिल टेन कोड लगाकर यहां भी आप फ्री प्लान, फ्री प्लान को एक्टिवेट कर सकते हैं। ये आपका व्हाट्सएप नंबर है, इसे आप अपने दोस्तों तक शेयर करके अपने क्वेश्चन जरूर भेज सकते हैं मेरे तक। चलिए स्टार्ट करते हैं चीजों को, ठीक है, बिना किसी देरी के। आइए, अब मैं आपको पढ़ाने वाला हूं HCF and LCM। अरे खूब पढ़ा है सर ये, इसका मतलब भी आपको पता होगा, लेकिन अगर नहीं पता है तो आज आपको हर एक चीज पढ़ाई जाएगी, बेसिक से लेके हाई लेवल। कोई ऐसे उड़ाने वाला काम नहीं है मेरा, ना कभी रहा है और ना कभी रहेगा। उद्देश्य भी यही है कि आपको एक बेहतर कंटेंट देना है जो आप लोगों तक नहीं पहुंच पाता, किसी भी माध्यम से नहीं पहुंच पाता, चाहे आप किसी पेड कोर्स में पढ़ रहे हो, चाहे आप कहीं भी पढ़ रहे हो। यहां मैं आपको जो कराने वाला हूं वो अपडेटेड कराने वाला हूं, जो आजकल चल रहा है, जो आने वाले समय में आ सकता है, और जो छोटी छोटी चीजें जो हमें नहीं पता होती हैं। तो प्लीज ध्यान लगाकर, मन लगाकर पढ़िएगा, कोई स्लो या फास्ट नहीं करेगा। मुझे अपने हिसाब से ये चैप्टर पढ़ाना है आप लोगों को, तो मैं आपसे यही कहूंगा कि आप ढंग से पढ़ें, वीडियो को लाइक और शेयर बदस्तूर करते रहें। अब आते हैं HCF और LCM. चैप्टर का नाम यही है। अगर इसको हम LCM लिखते हैं तो अगर मैं इसकी एक बार इंग्लिश लिखना चाहूंगा, फिर उसके बाद आपसे बात करूंगा। लीस्ट कॉमन मल्टीपल, और HCF की अगर मैं इंग्लिश लिखना चाहूं तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। पहले तो जब आपको ये चैप्टर पढ़ना है ना, तो आप पहले इसका मीन समझिए, क्योंकि अगर जब आप इसका मतलब नहीं समझेंगे तो ये चैप्टर आपके लिए वैसे ही खत्म है। क्यों? क्योंकि हमेशा जो कंफ्यूजन होता है उस कंफ्यूजन का इलाज तभी हो पाएगा जब उस कंफ्यूजन को हम डीपली समझ पाएंगे कि यार ये कंफ्यूजन नहीं है, ये तो कॉन्सेप्ट है, और इस कॉन्सेप्ट को कैसे हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। आइएगा, मैं आपसे अक्सर कहा करता हूं कि यार यहां लिखा रहता है मल्टीपल और यहां लिख, लिखा रहता है फैक्टर। सर ये मल्टीपल क्या है? तो हम ये ध्यान से देखें तो मल्टीपल, मल्टीपल का मतलब होता है गुणज, गुणज, और इस फैक्टर का मतलब क्या होता है? गुणनखंड। मल्टीपल का मतलब होता है गुणज और इस फैक्टर का मतलब क्या होता है? गुणनखंड। दोनों बातें क्लियर है। मल्टीपल का नंबर, मल्टीपल का मतलब गुणज होता है। इसको हिंदी में हम क्या बोल सकते हैं? इसको हम हिंदी में अपवर्त्य भी बोलते हैं, अपवर्त्य, ठीक है। इसलिए नाम इसका क्या पड़ता है? लघुत्तम अपवर्त्य, है ना, लघुत्तम अपवर्त्य। और इसको बोलते हैं अपवर्तक, फैक्टर। बात एक बात आएगी, हर एक बात समझ में भी आएगी आप लोगों को, ठीक है my dear students. तो यहां पर जो आपके सामने लिखा हुआ है, मैं अगर आपसे कहता हूं कि आप मुझे बताइए कि चार के मल्टीपल क्या क्या होंगे, और मैं आपसे कहता हूं चार के फैक्टर क्या क्या होंगे, दोनों में फर्क बताइए। अगर मैं आपसे ये बात बोलूं कि चार के मल्टीपल क्या होंगे और चार के फैक्टर क्या होंगे, आप मुझे दोनों में फर्क बता सकते हैं तो बताइए, आपके दिमाग में क्या चल रहा है ये आप मुझे बताएं। चलिए, तो क्या आप ये कह सकते हो मेरे से कि सर चार के मल्टीपल की बात करते हो तो चार का सबसे छोटा मल्टीपल चार एकम चार, चार का दूसरा मल्टीपल चार दूनी आठ, चार का तीसरा मल्टीपल चार तिया बारह, चार का चौथा मल्टीपल चार चौके सोलह। इसी प्रकार हम किसी संख्या के अगर गुणज निकालते हैं तो यहां मैं लिख सकता हूं क्या, किसी संख्या के इनफाइनाइट मल्टीपल हो सकते हैं। यस सर, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको समझ में आएगा कि क्यों LCM में लीस्ट लिखा होता है और आता मैक्सिमम है। कहानी यही तो है कि आपको अंतिम छोर तो पता ही नहीं है। ये बात समझ में आ रही है मेरी कि जब हम LCM निकालते हैं तो आपको क्या अंतिम छोर पता है क्या चार का? नहीं पता सर, हमें नहीं पता, ये अनंत तक जा रहा है, ये हमें क्या पता। इसलिए हम अगर LCM निकालेंगे तो हमें लीस्ट कॉमन मल्टीपल चूज करना पड़ेगा, यानी कि सबसे छोटा गुणज, सबसे छोटा गुणज लेना पड़ेगा यहां पर। और अगर हम फैक्टर्स की बात करते हैं तो अगर मैं फैक्टर की बात करूं तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर चार का अगर आप हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालते हो मेरे दोस्तों, तो फैक्टर इसके क्या होते हैं, ये होगा, दो भी होगा और एक भी होगा। तो फैक्टर हमेशा या तो खुद संख्या हो सकती है या फिर इसके छोटे हो सकते हैं, बस। या तो ये संख्या हो सकती है फैक्टर या इससे छोटा चलेगा, या तो चार हो गया या दो भी होगा या एक भी होगा। तो ये फैक्टर की कहानी है। फैक्टर बहुत लिमिटेड होता है, हम इसको निकाल सकते हैं, नंबर ऑफ फैक्टर हम बात करते हैं तब भी तो हम निकाल सकते हैं, लेकिन जो मल्टीपल्स हैं वो इनफाइनाइट हो सकते हैं, हमें नहीं पता कि हम कहां जाना है। इसलिए हम कहते हैं कि यार यहां तो आपको सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटा मल्टीपल उठाना है और यहां हाईएस्ट कॉमन फैक्टर उठाना है, यहां हाईएस्ट कॉमन फैक्टर उठाना है। ठीक है, यहां तक आपको छोटी छोटी बातें समझ में आई क्या? आई होंगी, कोशिश करता हूं। अब मैं आगे चलता हूं आपके साथ में, थोड़ा सा आगे चलता हूं इस चीज को लेकर। अभी मैंने सिर्फ आपको मल्टीपल समझाया कि मल्टीपल क्या होता है। अगर मैं आपसे बात करूं कॉमन मल्टीपल की, भाई हमारा काम तो कॉमन मल्टीपल है ना, लीस्ट कॉमन मल्टीपल।
अगर मैं बात करूं आपसे कॉमन फैक्टर की, तो हमारा काम तो कॉमन निकालना है ना। देखो हर किसी के नाम में कॉमन आ रहा है, ये भी कॉमन है, ये भी कॉमन है। कॉमन मतलब होता है उभयनिष्ठ। चलिए अच्छी बात है सर, कुछ सीखने को मिल रहा है। चीजें देखो, यही सबसे बड़ा बेसिक होता है। आप अगर इस चीज को समझेंगे ना तो आपको अच्छा लगने लगेगा। यानी कि अगर मैं आपसे कहता हूं कि आपको तीन एवं चार के कॉमन मल्टीपल निकालने हैं, ठीक है, और मैं आपसे कहता हूं आपको बारह एवं अठारह के कॉमन फैक्टर्स निकालने हैं। मैंने यहां बोला उभयनिष्ठ गुणनखंड, उभयनिष्ठ मल्टीपल, उभयनिष्ठ गुणज। मैंने आपसे बोला उभयनिष्ठ, अपने नोट्स बना लेना बढ़िया तरीके से, ठीक है ना, उभयनिष्ठ गुणनखंड। अब दोनों में फर्क बताओ पहले मुझे, क्योंकि देखो जो चीज आप पढ़ रहे हो वह बहुत अलग लेवल की है साइकोलॉजिकल तौर पर। एक बच्चा कह रहा है, रोशन कह रहा है तीन क्यों नहीं होगा चार का फैक्टर। रोशन, हम कोई जोड़ या घटा भाग थोड़ी कर रहे हैं बेटा, हम यहां पर वो चीज देख रहे हैं, चार के गुणज बोल रहे हैं, टुकड़े, टुकड़े मतलब गुणा में होता है। अब तीन कहां से टुकड़ा हो गया चार का भाई? चलिए, तो मैं आपके सामने स्पष्ट रखना चाहता हूं सर, तीन और चार के आप मल्टीपल की बात कर रहे हो, कैसी बात कर रहे हो सर आप? यानी कि अगर आप तीन और चार का पहला मल्टीपल लेते हो तो बारह आएगा, क्या बात है, तभी तो हम कहते हैं। फिर तीन और चार का दूसरा मल्टीपल आप लेते हो तो चौबीस आएगा, तीन और चार का तीसरा मल्टीपल आएगा तो छत्तीस आएगा, तीन और चार का चौथा मल्टीपल आएगा तो अड़तालीस आएगा, एंड सो ऑन, अनंत तक जाएगा, एंड सो ऑन, कहीं भी ले जाइए आप इसको। अगर आप बात करते हो गुरुजी, तो यहां पर मैं कह सकता हूं कि ये तो कॉमन मल्टीपल ये सारे हैं भाई, सारे कॉमन मल्टीपल दिख रहे हैं आपको, बारह भी है, चौबीस भी है, छत्तीस भी है, अड़तालीस भी है, ये तो कॉमन मल्टीपल की बात कर रहा हूं मैं। मैंने अभी कुछ नहीं बोला है, मैं आपको वो चीज समझा रहा हूं जो नींव है, जो बिल्कुल टॉप क्लास बेसिक होने वाला है आपका। तो आप ये कहेंगे कि भाई बारह, चौबीस, छत्तीस, अड़तालीस, उसके बाद आप ले सकते हैं साठ, साठ भी होगा। ऐसे तो आप कहीं भी जाइए, कहीं तक भी जाइए, क्या दिक्कत आ रहा है? कोई दिक्कत नहीं आ रहा है, कहीं भी जाइए आप लेकर। समझ में आ रहा है? अब कॉमन फैक्टर की बात करता हूं, तो आपने देखा सर इसमें कॉमन फैक्टर तो आ, क्या कहते हैं दो भी होगा, इसमें कॉमन फैक्टर तो तीन भी होगा, चार नहीं होगा, पांच भी नहीं होगा, छह होगा, कोई दिक्कत? दो तीन छह कॉमन फैक्टर आपके सामने आ गया।
अब आता है कॉन्सेप्ट कि यार ये तो सर अब तीन तीन आंसर आ गए, अब तीन तीन आंसर आ गए। तो जो गणित सिखाने वाले थे या गणित बनाने वाले थे उन्होंने कहा कि भाई क्या इलाज किया जाए इस चीज का। कॉमन मल्टीपल की अगर हम बात करते हैं तो इतने सारे आ रहे हैं, इसलिए तीन और चार का LCM निकालने को बोला, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो आंसर क्या हो जाएगा? LCM. अब आपको समझ में आ रहा होगा डियर स्टूडेंट, और हाँ या ना में जवाब दे देना। तो आंसर क्या होगा? अगर मैं तीन और चार के LCM की बात करता हूं तो आप क्या चूज करोगे इनमें से? अगर मैं HCF की बात करता हूं तो HCF क्या होगा बताइए। और आज आपके पास कारण भी है, और क्यों ना हो जब आपको चीजें स्पष्ट नजर आ रही हैं कि क्यों HCF की बात की जाती है, क्यों यहां हाईएस्ट लगाया जाता है, क्यों यहां लीस्ट लगाया जाता है, कारण आपके सामने है। तो यार देखो ना सर, यहां पर यही तो उनके सामने दिक्कत आ रही थी कि हम ले क्या, इसलिए उन्होंने कहा भाई लो, लोस्ट, लोएस्ट ही ले लो, क्योंकि आप हाईएस्ट को तो पकड़ ही नहीं सकते हो कभी भी। तो यहां पर LCM के चक्कर में उन्होंने लीस्ट कॉमन मल्टीपल बनाया बारह, और उन्होंने यहां पर HCF के चक्कर में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बनाया, हाईएस्ट। हालांकि दो और तीन भी आपके कॉमन फैक्टर हैं, लेकिन आप ये लोगे क्या? क्या दो और तीन लोगे क्या? आप दो और तीन को चुनोगे क्या? बोले नहीं चुन सकता सर। फिर दो कहेगा मैं आऊंगा, तीन कहेगा मैं आऊंगा, और फिर छह कहेगा मैं भी आऊंगा। तो उनको भी तो एक चीज रोकनी थी ना कि भाई एक ऐसा कॉमन फैक्टर बनना चाहिए था जो कॉमन हो दोनों में। तो यहां पर आपके सामने छह आ गया। क्लियर हुआ? लाइक करते जाइए, खींच कर जोरों शोरों से लाइक करते जाइए, तो और शेयर भी करना है आप लोगों को, ये आपका काम है। मैं आपसे एक बात और कहना चाहता हूं डियर, अब आपको समझ में आ रहा होगा कि सर कहानी अब थोड़ी थोड़ी क्लियर हो रही है, आंखों के सामने से वो पर्दा हट रहा है कि इसका मतलब सुनना और इस चीज को लिखना, क्योंकि ये जो छोटे छोटे नोट है ना, ये आपको नोट्स रिवाइज करते वक्त कंसेप्ट की क्लैरिटी में काम आएंगे। छोटे छोटे नोट, नोट ये होता है सर, इसका मतलब, इसका मतलब यह हुआ कि, इसका मतलब यह हुआ कि LCM यानी कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल वह नंबर होगा, वह नंबर होगा जो दोनों नंबर्स से, जो दोनों नंबर्स से डिविजिबल होगा।
एवं HCF वह नंबर होगा जो दोनों नंबर में दोनों नंबर्स को डिवाइड करेगा, यानी HCF नंबर की आत्मा होगी। HCF का भाग देने पर दोनों नंबर के रेशो सामने आ जाएंगे। लिखो लिखो भाई, ये स्थिति स्पष्ट हो रही है, ये आपके कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी आ रही है। मैं ये कहता हूं, तभी तो मैं कहता हूं कि भाई इसका मतलब यह हुआ कि LCM वह संख्या होती है, तभी तो देखो क्वेश्चन बनता है ना, ऐसे बनता है क्वेश्चन। क्वेश्चन कैसे बनता है डियर? ऐसे बनता है क्वेश्चन। देखो कि वह छोटी से छोटी संख्या क्या होगी जिसमें इन दोनों संख्याओं का भाग चला जाए। देखो दोनों संख्याओं से डिविजिबल होगा, यानी कि इन दोनों संख्याओं से डिविजिबल होगा, इन दोनों संख्याओं से डिविजिबल होगा। हो रहा है क्या? बारह, बारह इन दोनों संख्याओं से डिविजिबल होगा, इन दोनों संख्याओं से डिविजिबल होगा, इसीलिए ही तो इसको लीस्ट कॉमन मल्टीपल कहा गया, ठीक है। और अगर HCF की मैं बात करूं तो HCF क्या होगा? HCF वह नंबर है जो इन दोनों से बड़ा हो ही नहीं सकता। HCF तो वह नंबर है जिस नंबर से दोनों संख्याओं को डिविजिबल किया जा सकता है, यानी कि इनसे छोटा ही होने वाला है वो, आत्मा है इनकी वो। अब आत्मा कोई इंसान से बड़ी तो हो नहीं सकती, वैसे तो आप कहोगे आत्मा अजर अमर है, लेकिन इसमें कहेंगे कि अगर हम इस बात करें संख्या की, तो संख्या में जो इनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आ रहा है छह, एक्चुअल में वो इनके अंदर होगा, वास्तव में सही बात है, और वही जो इनका कॉमन फैक्टर है वो HCF हो गया। और अगर आप HCF का डिवाइड कर दो तो बारह में अगर आपने HCF का डिवाइड कर दिया, अठारह में आपने HCF का डिवाइड कर दिया, तो यहां पर आपका जो रेशो निकल कर आना है ए अनुपात बी, वह कितना निकल कर आ जाएगा? दो अनुपात तीन। तो संख्याओं का अनुपात भी यही निकल कर आएगा, दो अनुपात तीन। तो ये बहुत बड़ी बड़ी चीजें हैं, और चीजों को समझ लीजिए। मजा आया यहां तक? क्लैरिटी आ रही है क्या? सबसे पहली चीज क्लैरिटी आना, क्यों हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है, क्यों लीस्ट कॉमन मल्टीपल होता है। मल्टीपल अनंत होते हैं, फैक्टर लिमिटेड होते हैं। फैक्टर या तो वह खुद संख्या हो सकती है या उससे छोटा होगा, मल्टीपल या तो वह खुद संख्या हो सकती है उससे बड़े होंगे, इसलिए हम लीस्ट लेते हैं और इसलिए फैक्टर हम छोटे लेते हैं। तो ये क्लैरिटी आनी चाहिए आप लोगों के दिमाग में। और अच्छा लग रहा है तो खींच के लाइक करिए, क्योंकि अभी तो शुरुआत हुई है चीजों की, आप इन चीजों को समझ पा रहे हैं पहली बात तो। अब धीरे धीरे सब कुछ आने लगेगा, ये मेरी गारंटी है, बिल्कुल है भाई साहब। अभी देखिए चमत्कार देखिएगा आप लोग। अब मैं आपसे सिंपल सी एक बात कहता हूं, छोटी छोटी चीजों से स्टार्ट करेंगे हम लोग, बड़ी बड़ी चीजों की बात नहीं करेंगे अभी, क्योंकि धीरे धीरे पढ़ाना है मेरे को सारी चीजें और अच्छे से। अगर मैं आपसे ये बात कहता हूं कि मुझे आप बयालीस सत्तर, बयालीस सत्तर, नाइनटी एट एंड वन ट्वेंटी सिक्स, मुझे इसका आप HCF निकाल के बताएं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो कृपया करके एक बार सॉल्व करके बताओ। अब एक एक करके सारे एग्जाम्पल्स पर आएंगे, सारी चीजों पर आएंगे, फ्रैक्शन वाले करेंगे, जहां आपको आ, गलत पढ़ाया जा रहा है वो चीजें हम बताएंगे कि भाई ये चीजें गलत है, मार्केट में चल रही है, लेकिन चलिए। तो सर कैसे करते हैं HCF? तो HCF निकालने की बहुत सारी विधियां होती है डियर, लेकिन सबसे प्यारी चीज है कि आप ये देखें सत्तर, बयालीस, नाइनटी एट एंड वन ट्वेंटी सिक्स। मैं HCF पर काम करवाना चाहता हूं, मैंने जो समझाया वो आपको समझ में आया होगा। अब आपको एक ऐसी चीज लेनी है, इन सभी संख्याओं में कॉमन हो, इन सभी संख्याओं में वो चीज क्या हो, कॉमन हो सर, कॉमन। तो आपने सबसे पहले दो से भाग दे दिया, तो ये आया इक्कीस, ये आया पैंतीस, ये आया उनचास, ये आया आपका सिक्सटी थ्री। कोई प्रॉब्लम है क्या? इक्कीस, उनचास, ये आ गया। चलो सर, अब आपको कुछ और दिख रहा है कि इन सब में किसी एक संख्या से और भाग सभी में एक साथ जाना चाहिए, क्योंकि आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लेना है, यानी कि एक ऐसा फैक्टर जो इन सब में हो, सब में एक साथ हो। तो दो तो सब में था ही, सात और दिख रहा है सर, सात तिया इक्कीस, सात पंजे पैंतीस, यहां पर कितना आ गया, सात सात उनचास, सात नाम तिरसठ। यानी कि मैं ये कहना चाहता हूं, सबसे पहले जब आप इनके फैक्टर करते हैं या गुणनखंड विधि लगाते हैं, तो जो ऐसे कॉमन फैक्टर जो सभी संख्याओं में चले जाए डिवाइड, उनको आप क्या कहते हो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कहते हो। दो गुणा सात केवल। क्यों सर, और कुछ नहीं जा रहा? आप देखो कहीं जा रहा है क्या?
और कुछ नहीं जा रहा है भाई, आपको साफ साफ दिख रहा है, और कुछ कहां जा रहा है। तो क्या हम कह सकते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर दो गुणा सात यानी कि चौदह, फोर्टीन। आया? आया नहीं आया? बिल्कुल आया सर, क्यों नहीं आया? और जोरों शोरों से आया सर। अगर मैं इसी के साथ LCM भी निकालना चाहूं तो LCM क्या कहता है भाई, सब ले लो। LCM कहता है सब ले लो। LCM वह संख्या है जो HCF के अंतर्गत भी आता है, यानी कि दो और सात के बाद फिर तीन ले लिया, ये तो कॉमन थे सब में, अब अब कोई कॉमन नहीं लेना क्योंकि LCM कहता है सबको ले लो। तीन पांच सात तीन, फिर तीन से दिया पांच सात एक पांच और सात, हो गया ना। तो सात पांच इंटू तीन इंटू तीन इंटू सात इंटू दो, ये सारे आपके किसमें आ गए, LCM में आ गए। दो इंटू थ्री की पावर थ्री का स्क्वायर इंटू फाइव की पावर वन इंटू सेवन की पावर टू, ये आपका LCM हो गया। कोई दिक्कत मेरे दोस्तों? थोड़ा थोड़ा क्लियर हो रहा है, थोड़ा थोड़ा, ज्यादा नहीं करना अभी क्योंकि बहुत सारी चीजें हमें पढ़नी है, लेकिन क्लैरिटी देखो कितनी बड़ी आनी चाहिए कि हमें वहां तो हमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लेना था, चौदह के सिवा कोई ऐसा फैक्टर नहीं है जो सब में कॉमन हो। HCF क्या होता है एक बार और बोलेंगे मेरे साथ में मिलकर प्लीज, जहां भी अपने स्थान पर बैठे हो एक बार बोलिए HCF क्या होता है। सर HCF वो संख्या होती है जो सभी के अंदर अधिकतम मौजूद हो, यानी कि वो सभी की आत्मा हो, या उस संख्या का सभी संख्याओं में भाग चला जाए। HCF क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होता है, मैसेप क्या होता है कि वह संख्या होती है जिस संख्या का इन सभी में इन सभी में भाग चला जाए, जा रहा है। LCM क्या होता है, LCM वो संख्या होती है जिसमें इन सभी संख्याओं का भाग चला जाए। बोलना सीखिए, जब आप ये समझ में आ जाएगा ना आपको, तो आपके दिमाग में डाउट ही नहीं रहेंगे। तो यही खत्म करके चलो सारे डाउट आप, ठीक है भाई। HCF तो आत्मा है जो अंदर होगी, छोटी होगी इन सभी से, देख लो आप, है छोटी, और LCM बड़ी होगी। ये छोटी छोटी चीजें समझा रहा हूं, इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि काम आएंगी बाद में। फिर ये एक एग्जांपल और लेते हैं सर, HCF एंड LCM का एक एग्जांपल लेते हैं, फिर हम बात करेंगे केवल और केवल HCF की, कि बड़ी बड़ी संख्याओं का HCF कैसे निकाल देते हो सर और तरीका क्या है उसका, पूरा डिस्कशन करूंगा, बस अभी तसल्ली से सुनिएगा मेरी बातें। एक आध एग्जांपल और आपके सामने रखना चाहूंगा, कृपया करके उनका ध्यान दीजिए और उन पे आंसर भी दीजिएगा। मैंने ले लिया बारह, अठारह और चौबीस, आपको LCM और HCF दोनों निकाल के बताने हैं, बताइए। एक क्वेश्चन और दे देता हूं जिससे कि पहला कॉन्सेप्ट रिवाइज हो जाए गुणनखंड विधि वाला।
चलो <clears throat> चलिए भैया कैसे करेंगे डियर? मैंने ले लिया बारह, मैंने ले लिया अट्ठारह और मैंने ले लिया चौबीस। सर कैसन करोगे भाई? पहले तो वो देखो कि तीनों में जो कॉमन है, तो हमेशा छोटी संख्या से डिवाइड किया करो, और नहीं तो आप रह जाओगे। सर दो जा रहा है, तो मैंने कहा ठीक है भाई दो का भाग जा रहा है, और वही तरीके अपनाने अपन को। पहले आप HCF निकालो, फिर आप LCM की तरफ प्रोसीड करो। दो का भाग दिया छह, दो नाम अट्ठारह और बारह। अब देखो दो से नहीं जा रहा है क्योंकि नौ रह जाएगा ना, इसलिए दो एक बार ही आएगा HCF में, फिर तीन से जा रहा है सर, फिर आपने दिया दो, फिर आपने दिया तीन और फिर आपने दिया चार, बस। यानी कि सर देखो इस वाले क्वेश्चन का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर तो निकल कर आ गया छह, कारण आपके सामने है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकल कर आ गया छह। अब HCF के बाद LCM का काम शुरू कर दो, फिर दो आएगा, दो एकम दो, फिर तीन, दो दूनी चार, फिर दो आएगा और फिर तीन आएगा, तो तीन दूनी छह दूनी बारह, तो चौबीस दूनी अड़तालीस, तीन दूनी छह दूनी बारह, बारह तिया छत्तीस दूनी बहत्तर आएगा, LCM होगा बहत्तर। आप चाहे तो आप चेक कर से कर सकते हैं कि LCM वह संख्या है जिसमें प्रत्येक संख्या का भाग जा रहा है और HCF वह संख्या है जो हर संख्या के अंदर है। अगर मैं इन तीनों संख्याओं का अनुपात निकालना चाहूं तो मैं कहना चाहता हूं इन तीनों संख्याओं का अनुपात निकालिए, तो आप कुछ भी ना करें, बिना HCF के ये खोखले हैं बस, यानी कि ये दो अनुपात तीन अनुपात चार में आ जाएगा। क्या बात है सर। तो ये बार बार पता है क्यों लिखा रहा हूं मैं रेशो भी, क्योंकि कभी कभार है ना क्वेश्चन बन गया, मतलब आपको एक टाइप और आ गया, इस चीज का एक टाइप आपको पहले ही पता लग गया। सर क्या, अभी बताता हूं, थोड़ी देर रुक जाओ, ठीक है my dear, clear है? तो अनुपात निकल कर आया ये। अब इसके बाद हम ये करते हैं, बहुत बच्चों को लग रहा है थोड़ा फास्ट करिए, लेकिन डियर देखो अभी बेसिक चल रहा है। कुछ लोग जो नए पढ़ते हैं, जो नए स्टूडेंट होते हैं, जिन्होंने कभी HCF LCM देखा ही नहीं, पढ़ा ही नहीं और इस तरह से नहीं पढ़ा होगा, मुझे पता है कि आपको लगता है कि यार ये क्वेश्चन तो बहुत मामूली है, ये सब चीजें बताने की क्या जरूरत है सर, लेकिन ये किसी का बेस तैयार कर रहे हैं, ऐसा बेस जहां से क्लैरिटी क्लैरिटी है, वो जरूरी है डियर, है ना। तो प्लीज थोड़ा सा ध्यान दें और पढ़ाई पर कोशिश करें। देखो मैं देख रहा हूं कि पंद्रह से पूरा डिविजिबल हो गया, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह पांच पिचहत्तर। तो सर यहां से जो HCF आ जाएगा वो पंद्रह आ जाएगा।
ठीक है, अब LCM की बात करता हूं तो सबको ले लो, दो ले लिया, एक तीन दो पांच, दो फिर तीन और फिर पांच, तो पंद्रह दूनी तीस दूनी साठ और नौ सौ। चलिए यहां तक मुझे लगता नहीं कोई दिक्कत है आप लोगों को, आपने सीख लिया, मतलब ये एक फैक्टर विधि से आपने HCF निकालना सीखा। तो क्या हम कह सकते हैं कि HCF वह संख्या है जहां पर कॉमन होता है, मतलब सब में भाग जाता है जिसका, तो इसलिए हम HCF ले लेते हैं और फिर आगे हम आगे बढ़ाएंगे सब कुछ लेने के लिए, ये हम काम करेंगे LCM के प्रोस्पेक्टिव से। चलिए क्लियर है, आइए अब हम आगे बात करते हैं सर। एक एग्जाम्पल और एक क्वेश्चन मैं आपके सामने इस तरह से रखना चाहूंगा। मान लीजिए कि दो नंबर्स हैं, दो नंबर्स का अनुपात चार अनुपात पांच है और उनका HCF सोलह दे रखा है, तो वह नंबर्स क्या होंगे? अब ये क्वेश्चन अभी से ही करने लग गए आप, कारण क्या है, आपको कॉन्सेप्ट पता है कि यार नंबर्स कोई अलग चीज नहीं है, नंबर्स जो है वो यहीं से बने हुए हैं। जैसे कि हमने अभी आपको बता दिया कि आपके पास HCF पड़ा हुआ है और आपके पास संख्याओं का अनुपात दिया हुआ है, तो ये लो सर नंबर, नंबर में क्या है, तो हमारे पास पहली संख्या कितनी आ जाएगी, चार अनुपात, आत्मा को इसके गुणा कर दीजिए, ओहो बन गया चौसठ। दूसरी संख्या क्या आ जाएगी, आत्मा को इससे गुणा कर दीजिए, बन गया अस्सी। अब मैं इसमें यह भी पूछ सकता हूं, तो बताइए इन दोनों संख्याओं का LCM क्या होगा। क्वेश्चन पे क्वेश्चन बन रहे हैं डियर, क्वेश्चन पे क्वेश्चन बन रहे हैं। आप ये मत सोचिए कि आपने नहीं सीख रहा है, आप बहुत कुछ सीख चुके हैं इसी सिर्फ कॉन्सेप्ट की वजह से। देखिए अब LCM निकालने में क्या जा रहा है आपका, तो LCM निकालने का क्या तरीका होगा सर, एक तो पहले तो आपका सोलह HCF आएगा ही आएगा, हमेशा याद रखना आएगा ही आएगा। अब चार और पांच, यानी कि सर क्या हम डायरेक्टली ये भी कह सकते हैं कि जो LCM होगा वह दोनों अनुपात का गुणनफल इंटू HCF होगा? क्यों नहीं भाई साहब, आप कहो ना, आप कहो तो सही। तीन सौ बीस, ये हुई ना बात। अब इस पे एक क्वेश्चन और देता हूं आपको, आप फोड़ते जाओ यार और मस्ती से सेशन को लाइक करते जाओ, क्योंकि ये प्यारी सी चीज आपने एक सीख ली। और इस पे क्वेश्चन इतनी बार आया है पेपर में, NTPC में, यूपीएसआई में, भर भर के क्वेश्चन आए यार। आप विश्वास नहीं करते तो आप पूछिए जो बच्चे पेपर देकर आए हैं। देखिए अगर मैं आपसे बात करता हूं, दो नंबर्स का रेशो फोर रेशो सेवन है और उनका HCF आठ है, तो बताइए भैया LCM क्या होगा?
डायरेक्ट LCM पूछा जाता है। हो गया यार, अब इसमें क्या सोचना है, जब कॉन्सेप्ट क्लियर पड़ा है तो सब कुछ आपके सामने खड़ा है। अरे वाह यार, तो यहां हम कह सकते हैं सात चौके अट्ठाईस ए बी इंटू एच, अट्ठाईस इंटू आठ, आठ आठ चौसठ, कैरी आया छह, आठ दूनी सोलह और छह बाईस, दो सौ चौबीस। तो ये लो LCM निकालना भी सीख गया, टू ट्वेंटी फोर। तो ये सामने कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी आना बहुत जरूरी है। देखो कितनी सी चीज थी, कहां से तो शुरुआत की हमने, और हम इन इस तरह के प्रश्नों को बनाने भी लग चुके हैं, क्योंकि ये प्रश्न पेपर में आते हैं, इसी तरह के आते हैं कि रेशो अकेला कुछ नहीं है जब तक उसमें आत्मा ना डाली जाए, उसमें HCF का गुणा ना किया जाए। तो HCF का गुणा करती संख्या बन जाती है, और संख्या बन जाती है तो LCM निकाल लेते हैं, लेकिन हमने डायरेक्ट भी देख लिया। मजा आ रहा है भाई, खींच के लाइक करिए सेशन को, तगड़े तरीके से लाइक और शेयर करिए। अब चलते हैं आगे भैया, आगे चलते हैं सर। अब आगे क्या बताने वाले हैं आप? आगे मैं बताने वाला हूं आपको फ्रैक्शंस के बारे में। थोड़ा सा मैं फ्रैक्शंस के बारे में भी डिस्कस करूंगा आप लोगों से। फ्रैक्शन का HCF LCM, फिर बड़ी बड़ी संख्याओं की बात करें, फ्रैक्शन का HCF एंड LCM, भिन्नों का HCF एंड LCM। सर क्या होता है इसमें, ये भी बहुत पूछा गया, हर शिफ्ट में पेपर में क्वेश्चन आ रहा है। अगर कोई भी फ्रैक्शन आपको दे रखी हो, जैसे कि मैंने दे दिया आपको P बटे Q, X upon Y, A upon B, अगर मैंने आपको ये फ्रैक्शन दे दिया और मुझे इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है, इसी प्रकार मैंने इसी फ्रैक्शन का P upon Q, X upon Y, A upon B, मुझे इसका LCM निकालना है, तो मैं कैसे निकालूंगा बताइए। तो सर ये तो बहुत ही आसान काम हो गया। अगर आप HCF की बात कर रहे हो तो आप ये कहते हो कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग कि देखो ये आपका क्या होता है, अंश होता है, इसको हम बोलते हैं न्यूमरेटर, इसको हम बोलते हैं हर, डिनोमिनेटर।
आइए, मेरा आपसे पहला प्रश्न ये है कि सर क्या करेंगे, अगर आपको HCF निकालना है तो जो आपका फ्रंट फ्रंट होगा, यही तो होगा। हमेशा किसी भी संख्या का जो फ्रंट होता है वो उसका न्यूमरेटर होता है। तो आप क्या करें, P, X और A का आप HCF निकालेंगे और जो डिनोमिनेटर होगा उसका आप LCM निकालेंगे Q, Y, B। Please अभी क्वेश्चन को नोट करें, जो मैं टाइप लिखा रहा हूं उसको नोट करते जाएं, आपके प्रॉपर नोट्स आपके बनने चाहिए जिससे कि आपको सीखने में आसानी हो। चलिए, और इसी प्रकार अगर हम LCM की बात करें तो आपको न्यूमरेटर का LCM निकालना होता है, यानी कि अंश का आपको LCM निकालना होगा और हर का आपको HCF निकालना होगा। तो यहां तक आपने नोट कर लिया, आपको समझ में आया। अब मैं आपको क्वेश्चन दूंगा, क्या आप बनाएंगे? बिल्कुल बनाएंगे, डेफिनेटली बनाएंगे सर। तो चलिए शुरुआत करते हैं कॉन्सेप्ट्स की, और मजा आएगा आपको, ये मैं गारंटी से बोल सकता हूं, और काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। भाई वीडियो को लाइक कर दीजिएगा आप लोग। अब क्वेश्चन के एग्जांपल्स आपके सामने आ रहे हैं। एग्जाम्पल नंबर वन, इस पे बहुत सारे एग्जाम्पल कराऊंगा और इतनी सारी गलतियां आपकी बताऊंगा कि आप क्या-क्या गलतियां करते हैं। पहला क्वेश्चन मैंने आपके सामने रख दिया, अठारह बटे पांच, तीन बटे पांच और अठारह बटे पांच, तीन बटे पांच और सात बटे दस। मुझे आप निकाल के बताइए क्या तो LCM होगा और क्या HCF होगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने। नेक्स्ट, पांच बटे छह, सात बटे नौ, ग्यारह बटे बारह, क्या तो आपका LCM होगा? बस ये निकालो, ठीक है, निकालो निकालो, एक एक करके सारी चीजें निकालते हैं। चलिए, तो सर जैसा कि आपने कहा था, बड़ा कोई काम नहीं है, बड़ा काम नहीं है, लेकिन पहली बार आपको लगेगा, टाइम लगता है कि अगर हम LCM की बात करते हैं सर, तो LCM में ऊपर वालों का LCM लेना अनिवार्य है, यानी कि 18, 3 एंड 7। तो ऐसा LCM ले लीजिए जो तीनों से डिविजिबल हो जाए। तो आप देख रहे हो तीन तो इसका मल्टीपल भी है, तो 18 इंटू सेवन वन ट्वेंटी सिक्स चलेगा। HCF की बात हम करते हैं तो HCF क्या होता है, कोई भी कॉमन नहीं होना चाहिए उसमें। तो पांच पांच पांच, वो दस में है क्या कॉमन? बिल्कुल है। कौन है सर? पांच तीनों में आ रहा है, तो इसलिए एक सौ छब्बीस बटे पांच। तो LCM की अगर हम बात करते हैं तो LCM एक सौ छब्बीस बटे पांच हो जाएगा। अब बात करते हैं HCF की। इसी कॉन्सेप्ट के हिसाब से अगर मैं HCF निकालता हूं तो देखिए जरा, अठारह तीन और सात, पांच, पांच और दस। तो यहां ऊपर कुछ कॉमन आ रहा है क्या? HCF हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कुछ भी नहीं है सर, एक है। जब कुछ कॉमन नहीं आए तो एक आता है। और यहां ऐसी संख्या लो जो पांच से भी कट जाए और दस से भी कट जाए, तो दस हो गया, एक बटे दस। ये बात क्लियर हो रही है भैया? चलिए अब आगे चलते हैं, इस वाले का भी निकालते हैं। अभी ट्विस्ट आएगा, अभी तो मजा आ रहा होगा, और वो जरूरी भी आना, क्योंकि शुरुआत आपकी ऐसी होनी चाहिए कि आप पहले अपने कॉन्सेप्ट को सीखें और फिर जो गलतियां आप करते हो, जो मतलब गलती चलता आ रहा है, कोई सही बताने वाला नहीं है। ये LCM हो गया और ये HCF हो गया। चलिए तो सर LCM निकालेंगे तो क्या आ रहा है, सात पंजे पैंतीस, पैंतीस और ग्यारह अपने पास हो जाएगा तीन सौ पिचासी, और यहां पर HCF होगा कितना, तीन, तीन ही तो है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, फैक्टर देखना है जो तीनों में कॉमन हो, तीन ही है। चलिए तो यहां तक कोई दिक्कत आप लोगों को? अच्छा लग रहा है भाई यहां तक? भाई वीडियो को जितने भी विद्यार्थी अभी देख रहे हैं मौजूदा स्थिति में, सभी विद्यार्थी लाइक करें। और अगला प्रश्न आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं, देखते हैं कि आप में से कितने विद्यार्थी उस प्रश्न को सही बना पाते हैं। फिर इतने बढ़िया बढ़िया नोट लिखाऊंगा आपके लिए जो आपको बहुत हेल्प करेंगे आपके परीक्षा में, है ना। तो अभी हम नोट भी लिखेंगे कि भाई सर कितने कितने के नोट है, सारी चीजें हम लिखने वाले हैं। तो अभी वो कंसेप्ट आपके सामने रखने जा रहा हूं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, एग्जाम्पल नंबर थ्री। इसका जवाब देखते हैं आप में से कौन देता है मुझे। एग्जाम्पल नंबर थ्री, इसका जवाब आप में से कौन देता है मुझे। मैंने रख दिया fifty four by nine comma three nine by seventeen comma thirty six upon fifty one. ये लीजिए, और आप मुझे निकाल के बताइए हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा, HCF क्या होगा। प्लीज you may proceed, आप प्रोसीड कर सकते हैं। वेल डन योगेश, आप अच्छा कर रहे हो तो आपके देखो रिजल्ट भी आ रहे हैं ना। ऐसे ही एग्जाम निकालते जाइए और फटाफट से जॉब पाइए। देखो भाई, हाँ हाँ, बहुत बहुत अच्छे अच्छे बच्चे हैं, बहुत बढ़िया यार, बहुत अच्छे। जो बच्चे पढ़े हुए हैं पहले, मैंने जब ये कॉन्सेप्ट आपसे क्लियर किया था तो बहुत सारे बच्चों को पता है, जिनको नहीं पता वो सीखेंगे। गलती देखो बहुत सारी आ रही है, कोई six upon one fifty three answer दे रहा है जो कि देगा बेचारा, क्योंकि उसको वही पता है। कारण समझिएगा, कभी भी बिना कंसेप्ट के बात नहीं की जाएगी, कंसेप्ट को मत छोड़ो, कभी भी कंसेप्ट को मत छोड़ो। ठीक है सर, आपने जो कहा वो करते हैं। अगर मैं होता तो HCF निकालने के लिए क्या करता सर? ऊपर वाले का HCF और नीचे वाले का LCM। ऊपर वालों में कौन कौन आ रहा है मैं आपकी तरह सॉल्व करता हूं पहले। 54, उन्नीस तिया सत्तावन और नौ, सत्तावन और नौ कितना हो जाएगा आपके सामने? नौ और सात सोलह, सिक्सटी सिक्स हो जाएगा क्या, है ना? उन्नीस तिया सत्तावन और नौ, ठीक है ना। तो यहां पर आपके सामने फिफ्टी सेवन प्लस नाइन आपके सामने ये हो जाएगा सिक्सटी सिक्स और ये हो गया थर्टी सिक्स। और नीचे क्या आ रहा है सर? नाइन, नीचे आ रहा है सेवनटीन और फिफ्टी वन। आप मुझे बताइए ऊपर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना आ रहा है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर तो आप कहेंगे सर छह इसमें भी है, छह इसमें भी है, छह इसमें भी है, छह अपॉन नीचे कितना आ रहा है सर? सत्रह या इक्यावन LCM, इक्यावन इंटू तीन क्योंकि इसमें नौ भी आ गया, तो सिक्स अपॉन एक सौ तिरपन। सबका यही आ रहा है, सिक्सटी होगा, अच्छा नौ है ना, ठीक है कोई बात नहीं, फिर भी छह ही आ रहा है, ठीक है। छह अपॉन कितना हो जाएगा? छह अपॉन कितना हो जाएगा आपके सामने? वन फिफ्टी थ्री हो जाएगा। कोई दिक्कत यहां तक? बोले सर कोई आपत्ति नहीं है, कोई संकट नहीं है, कोई समस्या नहीं है, लेकिन यार ये मैंने निकाला और मैंने इसको गलत कर डाला पेपर में, गलत है ये, बिल्कुल सरासर गलत है। तो क्या गलत है सर इसमें? नोट, नोट हमेशा फ्रैक्शन को इस तरह के कॉन्सेप्ट में, है ना, इस तरह के कॉन्सेप्ट में सिंप्लीफाई करके आंसर्स दें। अब मैं प्रूफ भी बताऊंगा, अभी मैं प्रूफ भी बताऊंगा, सिंप्लीफाई करके आंसर दें, ठीक है। तो सर सिंप्लीफाई करके जब आंसर देंगे हम, सिंप्लीफाई करके आंसर देंगे तो कितना आ रहा है सर? ये तो छह बटे एक आ रहा है, नौ से काट दिया, ये कितना आ जाएगा? साठ बटे सत्रह, और ये कितना आ जाएगा, तीन से काटा बारह और तीन से काटा सत्रह बार। और इसका अगर आप हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालते हो तो वह कितना आने वाला है डियर, ऊपर तो HCF छह आ रहा है और नीचे LCM सेवनटीन आ रहा है। प्लीज अब आपको चाहिए प्रूफ कि सर ऐसा क्यों कर रहे हो आप, प्रूफ बताइए। भाई प्रूफ तो चाहिए होता है, बिना प्रूफ के आप इस चीज को मानने के लिए तैयार नहीं हो पाएंगे। मैं आपको देता हूं प्रूफ, आइए सिखाता हूं आपको, कम ऑन। मैं ये कहता हूं कि HCF क्या होता है, आप मुझे बताएं। HCF वो संख्या है जो हाईएस्ट होगी, कॉमन होगी और फैक्टर होगी। या मैं कह सकता हूं कि HCF का इन तीनों संख्याओं में भाग जाएगा। HCF का LCM नहीं है, ये HCF है, इसका इसमें भी भाग जाना चाहिए और इसमें भी भाग जाना चाहिए और इसमें भी भाग जाना चाहिए। यस या नो, यस या नो, यस या नो, बोलिए बोलिए प्लीज, कम ऑन, बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है। यस या no? Yes sir, please proof करके बताएं। तो मैंने देखा भाई संख्या मेरे पास कितनी है, फिफ्टी फोर बाई नाइन। एक संख्या कितनी थी, साठ बटे सत्रह, और एक संख्या मेरे पास कितनी थी, छत्तीस बटे इक्यावन। अब मैंने ये निकाला क्या, छह बटे सत्रह, छह बटे सत्रह का भाग दूंगा तो छह बटे सत्रह यानी कि सत्रह बटे छह का सब में गुणा करना है मेरे को, भाग दे रहा हूं, सत्रह बटे छह का सब में गुणा करना है, सत्रह बटे छह का सब में गुणा करना है। तो क्या क्या निकल कर आ रहा है, तो सर छह से कट गया नौ बार, नौ से कट गया नौ बार, छह से कट गया दस बार, सत्रह से कट गया सत्रह बार, छह से कट गया छह बार, सत्रह से कट गया तीन बार, तीन से कट गया दो बार। डिविजिबल है, हाँ या ना बोलो, हाँ या ना बोलते जाओ, क्योंकि ये बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है यार। बहुत बच्चे गलती कर रहे हैं, हजारों किताबों में गलत लिखा हुआ है। कारण क्या है कि यार छह बटे सत्रह के डिवाइड किया तो पूर्णांक आ तो रहे सारे, यानी कि छह बटे सत्रह यह इनका एक फैक्टर है, वो भी कॉमन फैक्टर है। तो सर छह बटे एक सौ तिरपन नहीं है क्या? है, यह भी है, लेकिन आपको कौन सा लेना होता है? फैक्टर तो ये भी है, लेकिन आपको कौन सा लेना होगा? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो ये तो छोटा है, ये बड़ा है, तो कौन सा लोगे? ये वाला, क्योंकि लेना ही हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। छह बटे एक सौ तिरपन तो छोटा है ना, क्योंकि डिनोमिनेटर अगर बड़ा हो जाएगा तो वो तो वैसे ही छोटा हो गया। तो आप छोटा लेकर क्या करोगे भाई फैक्टर? आपको तो ये फैक्टर लेना पड़ेगा जो कि मैक्सिमम कॉमन हो। भाई ऐसे तो मैंने जब आपको शुरुआत में पढ़ाया था HCF की कहानी, तो ऐसे तो यहां पर दो भी ले सकते हो, एक भी ले सकते हो, यहां पर आप दो भी ले सकते हो, तीन भी ले सकते हो, लेकिन लेते तो छह है ना हम।
क्यों लेते हैं? क्योंकि हाईएस्ट चाहिए हमें। इसी वजह से ये कहानी यहां पर आई है कि छह बटे सत्रह सही है, छह बटे एक सौ तिरपन थोड़ी ना होगा आंसर। ये कहानी है भाई, ये चीज बहुत गलत है सारी किताबों में। और भर भर के क्वेश्चन पूछे NTPC ने और ये लपेटा है बच्चों को एक साथ, क्यों गलत करके आ गए बच्चे सारे। और ये मैंने पहले भी बता रखा है स्पेशल क्लासेस में मेरी में। चलिए आइए अब मैं एक क्वेश्चन और देता हूं इस पर, चलिएगा अब क्वेश्चन देता हूं भाई, आपके सामने प्रूफ है, मैं कुछ नहीं कर रहा, पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। चलिए मैंने अब आपके सामने क्वेश्चन दे दिया, छह तीन सही तीन बटे चार, छह तीन सही तीन बटे चार और अठारह बटे बीस। आप मुझे निकालें इसका HCF, और आप अपने तरीके से भी निकालें, फिर आप चेक करें, क्योंकि तभी आपको विश्वास हो पाएगा। चलो सॉल्व करो। अरे तुम्हें तो एड, एड का भी ढंग से नहीं पता, वो घड़ी का एड होता है वॉशिंग पाउडर निरमा, वो वैसे ही लगा रहे हो मतलब, हाँ राइमिंग। छह चार तिया बारह और तीन पंद्रह बटे चार और अठारह बटे बीस। HCF निकालना है, लेकिन मैं तो ढंग से सॉल्व करूंगा। छह पंद्रह बटे चार, मैंने इसको काटा किससे, दो से काटा नौ, दो से काटा दस। भाई मैं तो प्रूफ करके दिखा रहा हूं आपको भाई, ये कहानी है इसकी। यहां पर आपका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा, ऊपर वाले का HCF हो जाएगा सर तीन और नीचे वाले का LCM कितना हो जाएगा चालीस, तो थ्री बाई फोर्टी। ठीक है, चालीस का बीस ही आ जाएगा, आपको तो LCM लेना है ना, तो बीस लो ना, लो है लीस्ट लेना है, ऐसे चालीस नहीं ले सकते आप, समझ रहे हो ना क्यों? क्योंकि चालीस अगर ले लोगे तो फिर चालीस भी होगा अस्सी भी होगा, लेकिन आपको लीस्ट लेना है लीस्ट, क्योंकि नीचे वाले का LCM निकालना होता है और ऊपर वाले का HCF। तो ये गलती मत करना कि कहीं आप डायरेक्टली गुणा करके लगा रहे हो, तो तीन बटे बीस होगा। अगर आप वैसे निकालते हो अपने तरीके से तो क्या हो रहा है चेक करते हैं, छह चार तिया बारह और तीन पंद्रह बटे चार और अठारह बटे बीस। तो ऊपर वाले को हमने सॉल्व किया तो यहाँ पर कितना आ रहा है सर, यहाँ पर वही अपने पास कितना निकल कर आएगा, तीन आ रहा है ऊपर, नीचे कितना आ जाएगा सर, यहाँ पर बीस ही आ रहा है, तो यहाँ पे भी तीन बटे बीस आ रहा है। तो यहाँ से दोनों सही हो जाते हैं कभी कभार, है ना, लेकिन वास्तविकता आपको पता है क्या है, ये है।
है ना। यहां से दोनों सही हो गए, लेकिन ये तो गलत है, ये सही है। हमेशा सिंप्लीफाई करके ही लिखें। वो तो कभी कभार किस्मत होती है, जैसे कि भाई कोई किताब वाला सॉल्व करता होगा, देखता होगा भाई आंसर मैच कर रहा है पेपर से, चलो ठीक है चिल है, लेकिन गलत तो गलत है, आपके सामने स्पष्ट है, ठीक है ना। तो यानी कि ये सही है और वह लग गया, समझ रहे हो ना मेरी बात। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। चलिए अब आगे चलते हैं, इस चीज पर और आगे बात करते हैं थोड़ी सी, इसके एक आध क्वेश्चन और देते हैं, है ना, जिससे कि और क्लैरिटी आएगी। चलो मुझे निकाल के बताओ, सौ बटे पच्चीस, एटी एट बटे थर्टी थ्री और फोर, निकालिए HCF कितना होगा, निकालिए। फिर LCM की बात करूंगा इसमें, फिर वहां आपके दिमाग में जो क्लैरिटी होनी चाहिए वो डालूंगा। और भाई सेशन को लाइक करो यार, इतना प्यारे क्वेश्चंस हो रहे हैं ना, ये पेपर में आते हैं, आप ये मत सोचो कि ये नहीं आएंगे, ये हर पेपर में आएंगे आपके। कर दिया, ये हुई ना बात, तुमने बड़ी जल्दी दिया आंसर यार। HCF निकालना है तो ऊपर में HCF चार आ रहा है, क्योंकि इन सभी में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर चार ही है, और LCM कितना आ रहा है, पच्चीस इंटू तैंतीस। वाह क्या माया है। लेकिन अगर आप इसको कट करते हो तो ये लिखेंगे चार बटे एक, ये लिखेंगे ग्यारह बटे तीन और ये लिखेंगे चार। तो यहां पर हम देख रहे हैं HCF में कितना आएगा, एक, है ना। अरे ग्यारह से क्या कर रहे हैं सर यार, अजीब वाली बात करते हो कई बार, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, चार, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, और यहाँ आ जाएगा तीन। तो मैं कहता हूं कि मेरा तो आंसर ये होगा, एक सही एक बटे तीन। अब आप कहेंगे सर वो होगा, सही कौन सा है? अरे सही कौन सा है भाई साहब, सही कौन सा है? बोले गुरुजी सही ये है। कारण बताइए। कारण ये है स्पष्ट तौर पर आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लेना है। तो मैं ये देख रहा हूं कि यही चार बटे तीन सबसे बड़ा है, ये तो कहां जा रहा है यार, ये कैसे पॉसिबल है, ये शक्ल से ही पॉसिबल नहीं लग रहा है, ठीक है। मजा आ गया डियर, यस या नो प्लीज बताइएगा, है ना। अब बात करते हैं LCM की, फिर आज होमवर्क भी दूंगा आपको और फिर और भी चीजें पढ़ेंगे अपन कंटिन्यू बेसिस पे, है ना भाई। लगातार बने रहो, ग्यारह बजे डेली सेशन होगा, डेली कुछ सीखेंगे, क्योंकि अभी भी इतनी सारी चीजें हैं, चाहे आपने लाख पढ़ लिया हो, मैं गारंटी देता हूं कि आप अगर इस सेशन में आ रहे हो तो आपको कुछ अलग ही मिलेगा, क्योंकि जो अपडेटेड, जैसे मेरा काम ये है कि मैं आपके लिए बहुत सारे चीजें, मतलब मैं बहुत रिसर्च करके आपको पढ़ाता हूं कि भाई गलती ना हो, क्योंकि उस चक्कर में मेरे पास बहुत सारा कंटेंट नया निकलता है। और यही काम होता है जब एग्जामिनर पेपर बनाता है ना, तो वह भी रिसर्च करके बनाता है। ऐसा नहीं करता कि वो किसी सोर्स को फॉलो कर लेगा, नहीं, रिसर्च ही सबसे बड़ी चीज है। अगर आप हर बार रिसर्च करके पढ़ा रहे हो, जैसे कि मैं, मेरा कभी भी एक क्लास सेम नहीं मिलेगा आपको, स्टार्टिंग ही अलग होगी। क्यों? क्योंकि रिसर्च से क्या होता है, अलग अलग क्लास में दिमाग चलता अलग अलग है। तो ये कहानी है, हर क्लास में अलग कंटेंट आपको मिलेगा, हर क्लास में अलग कॉन्सेप्ट आपको मिलेगा। ये यही तरीका होता है टीचिंग का भी, जितना आप पढ़ो उतना आप सीखो। अब अगला क्वेश्चन आपके सामने रखना चाहता हूं LCM के बारे में। अब LCM के बारे में हम चर्चा करते हैं डियर। अब LCM का प्रश्न आप बनाएंगे कि क्या आंसर आपका आता है। मैंने एक क्वेश्चन आपको दे दिया, आठ सोलह बटे बीस और एक सही तीन बटे सात। मुझे आप LCM निकाल के बताएं क्या होगा प्लीज। और तरीका सेम रहने वाला है, तरीका बिल्कुल सेम रहने वाला है। एक बच्चा कह रहा है, हेमंत कह रहा है एटी एट, ग्यारह से काट दिया भाई हेमंत। तो कैसे करेंगे डियर, सॉल्व करेंगे सर। पहले इसको आठ लिखा, फिर इसको सिंप्लीफाई किया, चार चौके सोलह, चार पंजे बीस, फिर ये लिखा सात एकम सात, दस बटे सात। LCM निकालेंगे तो ऊपर वाले का आपको LCM देखना होगा, नीचे वाले का आपको HCF देखना होगा। तो ऊपर वाले का आप LCM देखोगे तो कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों, हम यहाँ देख पा रहे हैं सर आठ, चार और दस का जो LCM हमारे पास निकल कर आने वाला है वह निकल कर आएगा चालीस, क्योंकि चालीस एक ऐसी संख्या है जो आठ से भी डिविजिबल हो जाएगा, चार से भी हो जाएगा और दस से भी हो जाएगा। और नीचे कुछ भी आपका कॉमन नहीं नजर आ रहा है सिवाय एक के, तो आपका जो LCM होगा वो फोर्टी होगा। गॉट it? आपका जो LCM होगा वो फोर्टी होगा डियर, क्योंकि LCM जब हम निकालते हैं ध्यान रखना नीचे वाले का HCF निकालना है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कुछ है क्या? नहीं है, इसलिए आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो forty will be your right answer. Got it मेरे डियर स्टूडेंट्स? अभी तो मैं इस पे थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी कराऊंगा ना आपको, तो आपको और भी अच्छा लगेगा, है ना। तो अभी एंजॉय करिए आप क्लासेस को, है ना। अगला क्वेश्चन आपके सामने मैं आपके रखता हूं, उसका भी मुझे आप जवाब दें। Example number two for LCM, example number two for LCM, LCM के लिए एग्जाम्पल नंबर टू। आपने मतलब आज एक चीज सीख ली है जो आपके काम की है। मैंने आपसे कहा कि चार घंटियां हैं, फोर बैल हैं, चार घंटियां हैं, चार घंटी हैं, ठीक है। वह अलग अलग समय पर बजती हैं, कोई एक सेकंड पे बज रही है, कोई एक सही एक बटे चार सेकंड के अंतराल पर बज रही है। चार बैल है, अलग अलग सेकंड्स पर बजती हैं, कोई एक सेकंड पर बज रही है, कोई एक सही एक बटे चार सेकंड पर बज रही है, कोई वन वन बाई टू पर बज रही है, कोई थ्री बाई फोर सेकेंड पर बज रही है रेस्पेक्टिवली। चार बेल है और अलग अलग रेस्पेक्टिव टाइम पर वह बज रही है। ठीक है, कंसेप्ट समझ में आ रहा है? मैं क्यों रिलेट कर रहा हूं आपको ये क्लैरिटी देने के लिए कि आपके दिमाग में जो चलेगा ना वो काफी बेस्ट होगा। ठीक है, चलिए, तो मैंने ये लिखा आपके सामने, ये इतने रेस्पेक्टिव टाइम पर बजती हैं। तो मुझे बताइए ये है चारों एक साथ दोबारा कब बजेंगी, मतलब कितनी देर बाद एक साथ दोबारा कब बजेंगी? क्वेश्चन की क्वेश्चन की बात है, अभी तो शुरुआत है डियर, हर एक चीज समझाऊंगा आपको मैं। मैं ये कहता हूं कि भाई क्वेश्चन तो उसी तरह का आता है, और सर इस तरह के क्वेश्चन में LCM ही क्यों लेते हैं? आपको बताओ क्या लोगे आप इसमें, LCM लोगे HCF लोगे आप? सर इस तरह के क्वेश्चन में हम LCM लेते हैं। सर कारण बताइए आप हमें, हमें कारण समझने में बड़ी दिक्कत है। मैंने कहा यार कारण सिंपल सा है, LCM क्या है? LCM वो समय है जिसमें इस संख्या का भी भाग जाएगा, इस संख्या का भी भाग जाएगा, है ना। जबकि HCF क्या है? HCF यहां आता है, बोले मैं तुम्हें डिवाइड करूंगा क्योंकि मैं तुम्हारे अंदर हूं। LCM क्या है? इस संख्या का भी भाग जाएगा। तो आपको क्या देखना है कि चार अलग अलग घंटियां हैं, तो एक ऐसा समय निकालिए जिसमें इसका भी भाग चला जाए, इसका भी चला जाए, इसका भी चला जाए और इसका भी चला जाए। इट मींस फीलिंग आ रहा है सर, LCM का फीलिंग आ रहा है। सो चलिएगा LCM निकालते हैं। देखिए तो ये हो गया एक, ये हो गया फाइव बाई फोर, ये हो गया थ्री बाई टू, ये हो गया थ्री बाई चार। ऊपर वाले का LCM देखा पंद्रह, नीचे वाले का HCF देखा एक, क्योंकि कोई भी कॉमन नहीं है, क्योंकि यहां पर आपके सामने कुछ होता तो कॉमन तो दिखता। तो क्या हम ये कह सकते हैं पंद्रह सेकंड बाद बजेंगी, पंद्रह सेकंड बाद बजेंगी। क्लियर है? मजा आ रहा है? अब यहां टाइम भी इंट्रोड्यूस करा दो, फील करिए maths को। math बहुत अच्छी सब्जेक्ट है यार, मैं आपको गारंटी देता हूं, आप कंटिन्यू पढ़ो फिर फोड़ो, और कुछ बाहर नहीं जाना अपने क्लास से, आपको पता है जो रेगुलर पढ़ रहे हैं। तो पंद्रह आपका राइट आंसर होगा कि पंद्रह सेकंड बाद घंटियां बज जाएंगी एक साथ दोबारा। ठीक है माय डियर, अब मैं आपको ये दे रहा हूं होमवर्क, ये सबको करने हैं। जो रेगुलर पढ़ रहा है तो रेगुलर टास्क मेरा करना पड़ेगा उसको, अगर करता है तो वह प्रैक्टिस के साथ साथ, यार इससे बेहतरीन सोर्स हो सकता है क्या बताओ? आप पढ़ो, थ्योरी पढ़ो, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो, और अपने आप को तैयार करो, इससे बेहतरीन कुछ हो ही नहीं सकता। ये लीजिए, मैंने पूरी आपको फाइल दी है, LCM HCF हर तरह के मैंने आपको क्वेश्चन यहां पर डाले हैं। अभी आपको मजा आएगा सीखने में, कुछ और भी चीजें सिखाएंगे, जैसे बड़ी बड़ी संख्याओं का सिखाऊंगा, को प्राइम नंबर का, इतनी बड़ी बड़ी संख्याओं का सब सिखाऊंगा। आप ट्राई करो, फिर मैं सिखाऊंगा तब और मजा आएगा आपको। सहअभाज्य संख्याओं का ये वाला कॉन्सेप्ट, एक्स और वाई वाला जो पूछा जाता है आजकल, ए मजेदार यार, कंटेंट में तो कोई सानी नहीं है, आप देखिए मजेदार तरीके से, ठीक है। तो ये कहानी है आपके लिए, तो पूरी की पूरी कहानी स्पष्ट है। 19 क्वेश्चन की आज प्रैक्टिस दे रहा हूं, सब लोगों को मन लगाकर इस क्लास में पढ़ना है। रेगुलर बेसिस पे आपको चीजें देखनी होंगी जिससे कि आप बेहतरीन से बेहतरीन विकल्प आप लेके जा सकें। सेशन को लाइक जरूर करिए सभी विद्यार्थी जितने भी मेरे देख रहे हैं यहां पर। साथ के साथ रात को 8 बजे इसी तरह की एक सुपर्ब प्रैक्टिस होती है अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर, जो कि top class catch the math के अंतर्गत आती है और ये सीरियस एस्पिरेंट्स के लिए है। तो जो भी विद्यार्थी मेरे इस एग्जाम से बिलोंग करते हैं, 16 मार्च रात को 8 बजे डेली होता है, आप आओ या ना आओ ये तो होगा, क्योंकि इन बच्चों के लिए, तो सिलेक्शन लेने वाले बच्चों के लिए सब कुछ हाजिर है, आप भी हाजिर रहे, पढ़ाई करिए बस सॉलिड वाली। आ, लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, नोटिफाई कर लीजिएगा। साहिल टेन एज कोड लगाकर अनअकैडमी पर free mock test, special class सब कुछ आपको मिलेगा। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर आप जाएंगे, SSC एग्जाम में मेरी क्लास चलेगी, स्पेशल क्लास और फ्री लाइव क्लास पर आना है आपको। साहिल खंडेलवाल को फॉलो कर लेना है और उसके बाद स्पेशल क्लास पर जाकर सी ऑल पर चले जाना है, 8 पीएम वाली क्लास देख लेना है। और फ्री प्लान में साहिल टेन एज ए कोड लगाकर आपको जुड़ना है और मेरी फ्री क्लास आप देख सकते हो। अगर आप मेरे साथ डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो मेरे कोर्सेज भी आप ले सकते हो, फाउंडेशन बैच सब कुछ आपको मिलेगा, सब कुछ सारी सब्जेक्ट एक ही सब्सक्रिप्शन में। SSC एग्जाम पर आप जाएं, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाएं, 12 और 24 महीने का बैच लें और हैव ए रेफरल कोड में Sahil ten as a referral code लगा दें। लगा के बस फ्री हो जाओ, मस्ती से पढ़ाई करो। कॉम्बो भी ले सकते हो, किसी भी कैटेगरी में कोई भी सब्सक्रिप्शन लो तो भी साहिल टेन लगाओ। Thank you so much. अभी मेरी 12:30 बजे भी क्लास है, उसमें भी आइए, मजे से पढ़िए। तो लाइक करिए, शेयर करिए इस सेशन को, इतना शेयर करिए, इतना शेयर करिए कि मजा आ जाए। और फिर कल मिलेंगे बढ़िया कॉन्सेप्ट के साथ। होमवर्क कर लीजिएगा, पीडीएफ में दे दूंगा अभी थोड़ी देर में, पीडीएफ थोड़ी देर में आपको मैं दे दूंगा, है ना। पीडीएफ नीचे कमेंट में पिन हो जाएगी आपको, और बस आप होमवर्क कर लेना मैंने जो क्वेश्चंस आपको दिखाए हैं, ठीक है। Take care, love you all. Like जरूर करें जिन्होंने नहीं किया है, शेयर जरूर करें, ये आपका काम है। मेरा काम आपको टॉप क्लास कंटेंट देना है, एज ऑलवेज, हमेशा की तरह वर्ल्ड बेस्ट कंटेंट। चलिए बाय बाय, मिलता हूं 12:30 बजे, ओके।